जो पहले कैश बस थी अब वो लोन प्लेनेट के नाम से हो गई है। अरे यार ये पहले तो कैश एडवांस थी, अब कैश किंगडम के नाम से हो गई है। जो हैंडी लोन थी अब वो लोन प्लेनेट के नाम से हो गई है। फर्जी लोन ऐप से लोन कैसे लें? बहुत से लोगों का एक ही सवाल है कि सर आप जो भी फर्जी लोन ऐप्स के बारे में बताते हो उससे हम ट्राई करते हैं हमारा LOAN REJECT हो जाता है। तो आखिर यहाँ मैं आज आपको एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे वो मुद्दा बताने वाला हूँ जहाँ पे लोगों के LOAN REJECT हो रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, उसका क्या कारण है आज मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करूंगा। जो गलती आप कर रहे हो ये आपको भी नहीं मालूम पड़ रही, इस गलती की वजह से यहाँ पे आपको लोन नहीं मिल रहा है, ठीक है। क्योंकि ये चीज़ जो है मुझे एक रिकवरी एजेंट ने ही बोली है कि सर आपके जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनको ये बात बता दो कि इनको लोन क्यों नहीं मिल रहा है, क्यों रिजेक्ट हो रहा है, उसकी वजह क्या है मैं आपको बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। दोस्तों जैसा कि आप किसी भी फर्जी लोन ऐप में लोन के लिए अप्लाई करते हो, फर्जी कॉन्टैक्ट लिस्ट, फर्जी मेल आईडी और एक फर्जी फ़ोन में सारा काम करते हो, तो वहां पे आपको कई जगह ये देखने में आता होगा कि आपसे कई जगह लोन अप्रूवल का पैसा मांगा जाता है और कई जगह आपका पैसा नहीं मांगते फिर भी LOAN REJECT हो जाता है। तो देखो अगर फ्री में काम हो रहा है तो तो ट्राई करना, अदरवाइज यहाँ पे आपको लोन अप्रूवल का अगर पैसा मांगा जाए तो आपको बिल्कुल भी नहीं देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका लोन क्यों रिजेक्ट हो रहा है इसको समझ लेते हैं। देखिए 2019, 2020, 2021, 2022, चार साल लगभग हो गई है, चार साल से ये फर्जी लोन ऐप अपना पैर पसारे हुए हैं। यहाँ पे क्या होता है कि जब कोई ऐप आती है वो धड़ल्ले से चार महीने, पाँच महीने या साल भर भी टिक जाती है, अपना खूब अच्छे से जो है मार्केटिंग करती है, पैसा लूटती है और फिर वो चली जाती है। लेकिन क्या होता है आपको नहीं पता, जिनको चलाने वाले जो ये आका हैं, जो मालिक हैं, वो एक ही है, इनका सिस्टम एक ही है और ऐप भी वही है। मतलब क्या है कि इन्होंने अब क्या किया, ऐप वही है, सब कुछ वही है, बस नाम चेंज कर दिया। जैसे समझ लीजिए अभी जैसे कैश एडवांस चल रही थी या हैंडी लोन चल रही थी 2022 में, ये दो ऐप ऐसी थी मतलब लोगों को बहुत परेशान कर रही थी। अब इससे लोग बहुत परेशान थे तो लोगों को सबको मालूम पड़ चुका था कि हैंडी लोन है या कैश एडवांस है या इसके अलावा जो भी फेमस ऐप है जैसे लैंडमॉल हो गया, रुपी किंग हो गया, कैशबस हो गया, ये भैया मतलब बहुत लोगों को परेशान करती है, बुरी तरह से बदनाम हो चुकी थी, लोगों को अच्छे से मालूम पड़ चुका था। अब इन्होंने क्या किया कि अब तो यार इनका तो नाम बदनाम हो चुका है, उनको जितना पैसा निकालना था वो निकाल चुके हैं, अब वहां से कोई लोन ही नहीं ले रहा है और लोन ले रहा है तो फर्जी कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के ले रहा है। तो उन्होंने क्या किया, देखिए लोन ऐप तो वही है, सब कुछ वही है, बस नाम चेंज कर दिया। अब आपको मालूम पड़ रहा है कि ये वही लोन ऐप है जो पहले कैश बस थी, अब वो लोन प्लेनेट के नाम से हो गई है। अरे यार ये पहले तो कैश एडवांस थी, अब कैश किंगडम के नाम से हो गई है। इन्होंने अब क्या किया, जो पुरानी लोन ऐप चल रही थी ऐप वही है, बस नाम चेंज कर दिया है। अब आप ये सोच रहे होगे सर नाम चेंज करने से क्या हो गया, लोन तो मिलना चाहिए ना, वो तो फ्रॉड ऐप है। नहीं, ऐसा नहीं है। हुआ ये है, जो पुरानी लोन ऐप है, है तो पुरानी, नाम चेंज करने से थोड़ी ना कुछ हो जाए। नाम चेंज करने से सिर्फ आपको मतलब जो है ये दिख रहा है कि ये नई लोन ऐप है, जबकि है तो वही है, सब कुछ पुराना वही है, उसके मालिक, उसके आका, उसके सर्वर, उसका इंटरफेस, ऐप भी वही है, सब काम वही है, बस नाम चेंज हो गया है। अब यहाँ पे ये लोन क्यों नहीं मिल रहा है, इसको ध्यान समझना। जब आपने पहले कैश एडवांस से लोन लिया था, चाहे आपने फर्जी कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के लिया हो, चाहे आप धोखे से उसमें फंस गए हो, यानी आपने रियल वाली कॉन्टैक्ट लिस्ट से लोन लिया हो, आपने किसी भी रूप में लोन लिया उससे, ठीक है। जब लोन लिया था तो आपके फ़ोन का डेटा या आधार कार्ड या पैन कार्ड या सेल्फी, तो कुछ ना कुछ तो डेटा उनके पास गया है, जो कॉन्टैक्ट लिस्ट, कुछ तो डेटा उनके पास गया है ना, ठीक है। यानी कि पहले का जो डेटा है उनके पास है। अब क्या है, अब वो सारी ऐप खत्म हो गई हैं पुरानी वाली, अब नई ऐप आ गई है। मैंने क्या कहा, नाम चेंज करके आ गई है, सिर्फ नाम चेंज करके। आपका डेटा, ऐप का जो सेटिंग होता है, ऐप का इंटरफेस होता है, जो मालिक है, हैं तो सब वही। ऐसा समझिए, जो हैंडी लोन थी अब वो लोन प्लेनेट के नाम से हो गई है। अब आपने लोन प्लेनेट में लोन के लिए अप्लाई करा, आप तो ये सोच रहे हो ये तो न्यू लोन ऐप है, इससे आप लोन ले लोगे, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि जब आप वहां पे अपना आधार लगाओगे या पैन लगाओगे, या आपने वही पुरानी वाली कॉन्टैक्ट लिस्ट लगा दी, या आपने अपनी सेल्फी दी, या आपने अपना बैंक अकाउंट नंबर डाला, अरे तो कोई ना कोई चीज तो मैच होगी जो पहले का डेटा उनके पास रखा हुआ है। ऐप तो वही है पहले वाली, बस नाम ही तो चेंज है, इस बात को समझो। तो उनको ये चीज आसानी से मालूम पड़ जा रही है कि यार ये बंदा वही है जो पहले ये लोन के लिए अप्लाई कर चुका है, लेकिन उस समय ऐप का नाम क्या था, हैंडी लोन। अब ये जो ऐप है इसका नाम उन्होंने कर दिया है नई ऐप का लोन प्लेनेट। तो उनको वो डेटा मैच हो जा रहा है आपका जो आपने पहले ट्राई किया था, इसलिए पुराने लोगों को लोन कम मिल रहा है, ठीक है। तो उनको ये चीज आसानी से मालूम पड़ जा रही है यार ये बंदा पहले अप्लाई कर चुका है, इसका LOAN REJECT करो। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। ये जो चीज़ मुझे एक रिकवरी एजेंट ने बोली है, कुछ मेरे रिकवरी एजेंट ऐसे हैं जो काम कर रहे हैं लेकिन मुझे पल पल की खबर देते रहते हैं। तो ये एक सबसे बड़ी वजह है कि आपको तो ये दिख रहा है कि यार ये लोन ऐप न्यू है, इससे हम लोन ले सकते हैं, लेकिन आपको नहीं पता कि ये लोन ऐप वही है पुरानी वाली, बस नाम चेंज हो गया है। दोस्तों यहाँ पे आपके LOAN REJECT इसीलिए बार बार हो रहे हैं, इसीलिए बार बार हो रहे हैं कि आपका डेटा पहले से उनके पास है। अब यहाँ पे इन्होंने अपने सिस्टम को भी बड़ा हाई सिक्योरिटी कर दी है।
अब आप कितना भी यहाँ पे अकाउंट नंबर चेंज करो, मेल आईडी चेंज करो, या कॉन्टैक्ट जो फर्जी बना रहा है वो पूरी चेंज कर दो, फ़ोन चेंज कर दो, सब कुछ चेंज कर दो, लेकिन कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कोई चीज़ ऐसी छूट रही है जिससे ये इनको मालूम पड़ रहा है कि यार ये बंदा पहले भी लोन के लिए अप्लाई कर चुका है। और ज़्यादातर ऐप्स जो प्ले स्टोर में नहीं आई हैं वो वही हैं जो पहले प्ले स्टोर में रह चुकी हैं किसी और नाम से, ठीक है ना। जो पहले फर्जी लोन ऐप चल रही थी, मतलब उन्होंने अपना नाम चेंज करके अब वो नए नाम से आ गई हैं, लेकिन लोन ऐप वही है, उनके मालिक भी वही हैं। तो यार उनके पास डेटा तो होगा ना आपका पहले वाला। आपने भले एक बार लोन ट्राई किया हो, तो उन्होंने सिस्टम ऐसा कर दिया है, मेरे सुनने में आया जो रिकवरी एजेंट ने बोला है कि इन्होंने अपने सिस्टम को बड़ा अच्छे से इन्होंने इस बार वो मतलब जो है इन्होंने प्राइवेसी लगाई है या सिक्योरिटी लगाई है, डिजाइन किया है कि अगर आपकी इतनी सी भी चीज़ मैच हो गई तो आपको लोन नहीं मिलेगा। और इन्होंने जो आपका फोटो नहीं होता है, आपका फोटो भी मैच कर लिया जाएगा। फोटो थोड़ी ना आप चेंज कर दोगे, आधार कार्ड में, पैन कार्ड में जो आपका फोटो है वही तो आप सेल्फी दोगे। उसी चीज़ को तो चेक करेंगे कि आधार में या पैन में जो इसका फोटो लगा है वही सेल्फी दी है। ऐसा तो नहीं आधार पैन किसी का और सेल्फी किसी की। इतना भी फ्रॉड वो कहते हैं कि नहीं करना है, क्योंकि इतना फ्रॉड अगर आप करोगे तो, तो खुला उनको मालूम, तो, तो लोन जो मिलने को होगा ना वो भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे तो आपको सेल्फी अपनी ही देनी पड़ेगी जब आप लोन के लिए ट्राई कर रहे हो, तो यार उसी चीज़ से वो मालूम कर लेंगे। मेन चीज़ आती है फोटो की। बहुत से लोग आधार कार्ड को अपडेट करा रहे हैं, चेंज करा रहे हैं, पैन कार्ड को अपडेट करा रहे हैं, पैन कार्ड चेंज करा रहे हैं। तो भैया अपना फेस थोड़ी ना आप चेंज करा दोगे, चीज़ तो वही रहेगी। तो इस वजह से यहाँ पे लोगों का LOAN REJECT हो रहा है। अब बहुत से लोग क्या लगे पड़े हैं, लगे पड़े हैं, लगे पड़े हैं, सौ ऐप में ट्राई कर लिया तब उन्हें एक या दो ऐप में लोन मिल रहा है। वो क्यों मिल रहा है? वो ऐप वो हैं जो बिल्कुल न्यू आई हैं, उनका किसी से कोई मतलब नहीं है, उनके अपने ही खुद के मालिक है, वो बिल्कुल मतलब नई नई मार्केट में आई है, उनसे आपने कभी लोन लिया ही नहीं, उनसे कभी ट्राई किया ही नहीं है। तो अब जब आप पहली बार ट्राई करोगे तो वो आपको लोन प्रोवाइड कर देंगी, ठीक है ना। और बाकी जो ऐप्स हैं वो पुरानी जो ऐप्स चल रही थी उन्हीं का नाम बदल के जो है अब नई ऐप आ रही हैं, तो वो आपको लोन क्यों देंगे? क्योंकि भैया नाम चेंज किया है, डेटा आपका वही है, सब कुछ पुराना वही है। जो पहले के कंप्यूटर थे, पहले के सर्वर थे, पहले के जो काम करने वाले कर्मचारी थे, पहले के जो आका थे, सब कुछ वही है, कुछ भी चेंज हुआ, बल्कि सिक्योरिटी और हाई कर दी है। तो यहाँ पे जो बिल्कुल न्यू ऐप है, जो बिल्कुल नए तरीके से स्कैम करने आई है, मतलब कि उसका कोई मालिक ही बिल्कुल अलग है। वैसे तो बहुत सारी ऐप्स के मालिक एक ही है, लेकिन उनका मालिक ही अलग है, तो उसके पास आप जा रहे हो, अप्लाई कर रहे हो, वो आपको लोन प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि मतलब उसके पास आपका डेटा नहीं है, इसलिए वो आपको लोन दे रहा है।
तो यहाँ पे कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि जिनका डेटा पहले से ही उनके पास मौजूद है, जो पहले बहुत बार फर्जी लोन ऐप से लोन ले चुके हैं, चाहे फर्जी कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के लिया हो या धोखे से अपने आप से उन्होंने लोन लिया हो, तो उनका डेटा कोई ना कोई उनके पास है, जिस वजह से वो मैच हो जा रहा है कि भैया ये बंदा पहले लोन ले चुका है, इनको हम नहीं देंगे। अब चाहे आप किसी भी नई लोन ऐप में ट्राई करो, आपको लोन नहीं मिलेगा। बस एक यही वजह है, बाकी तो अब यही है कि आप ट्राई करते रहो, मिल जाए अच्छी बात है, अदरवाइज आपकी से मेहनत जा रही है। लोन अप्रूवल का पैसा मांगे, आपको पैसा देना नहीं है, सिंपल सी बात समझ लो, ठीक है। और बाकी का यहाँ पे हमारी टीम काम कर रही है, अगर कोई हमें ऐसी चीज़ मिलती है और कि नहीं आपको ये तरीका करना है, इससे आपको लोन जल्दी मिल जाएगा, लोन अप्रूव हो जाएगा, मैं आपको बहुत जल्द वीडियो बना के दे दूंगा। लेकिन उसके लिए आपको एक काम करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना है, चैनल को जितना हो सके सब्सक्राइब कराओ, जितना हो सके शेयर करो और जितना हो सके इनको लूटो दबा के, ठीक है ना। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गया होगा, आपको वजह मालूम पड़ गई होगी, तो इस वीडियो को लाइक कर दें, जरूरी है, और बाकी का चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ये भी बहुत जरूरी है। कमेंट कर दें, शेयर कर दें, लाइक कर दें। और जाते जाते इतना कहूँगा, अगर किसी भी लोन ऐप से परेशान है, चैनल पे आओ, इंटरव्यू दो, उस लोन ऐप को हम पूरा एक्सपोज करेंगे। कोई भी प्रूफ है, एविडेंस है, कोई रिकॉर्डिंग, ऑडियो, वीडियो कुछ भी मुझे भेजो, मैं उसको पूरा एक्सपोज करूंगा। और अगर आप फर्जी लोन ऐप से परेशान हैं, आपने लोन ले लिया है, तो आप उसकी कंप्लेंट तुरंत करवाओ साइबर क्राइम में, आरबीआई के सब्जेक्ट पोर्टल में, ये भी बहुत जरूरी है। तो ठीक है दोस्तों, बस अब चलता हूँ, बस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, तभी जाना। बाकी का मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।